गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम class six exercise three D के फर्स्ट सिक्स सम को कंप्लीट करेंगे। ध्यान से उसको समझेंगे कि कैसे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो जो भी आपको बताया जाए उसको ध्यान से सुने। फर्स्ट सम जो है हमारा वो है find the greatest number which divide thirty four sixty eighty five. मतलब ऐसा हमें बड़े से बड़ा नंबर फाइंड आउट करना है जो इन तीनों को डिवाइड करे और जो है डिवाइड करने पे इतना जो है वो रिमाइंडर बच जाए। मतलब क्या है कि अगर हम उस नंबर से जो हम निकालेंगे नंबर, उससे थर्टी फोर को डिवाइड करते हैं तो सेवन रिमाइंडर बचना चाहिए, सिक्सटी को डिवाइड करते हैं तो सिक्स रिमाइंडर बचना चाहिए और एटी फाइव को डिवाइड अगर आप करोगे तो फोर रिमाइंडर बचना चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या ध्यान रखना है कि जब भी ऐसा सम आए हमारे पास कि हमें ग्रेटेस्ट नंबर निकालना है जो तीनों को डिवाइड करे और साथ में रिमाइंडर, तो रिमाइंडर को एक मिनट के लिए भूल जाना है आपने कि ग्रेटेस्ट नंबर अगर हमें निकालना है जो इन तीनों को डिवाइड करे तो हमें H C F find out करना होता है। क्या फाइंड आउट करना होता है? एच सी एफ। तो हमें जो है एच सी एफ तो निकालना है, लेकिन जो रिमाइंडर बचाना हो तो उसके लिए आपको क्या करना है, पहले जो है आपने जिस नंबर का जितना रिमाइंडर बचाना है वो हमें उसमें से माइनस कर देना है। जैसे थर्टी फोर में से सेवन को माइनस करेंगे, सिक्सटी में से सिक्स को माइनस करेंगे और एटी फाइव में से फोर को माइनस करेंगे। तो माइनस करने के बाद जितना ही भी हमारे पास नंबर बचेंगे उनका हमें एच सी एफ जो है वो निकाल देना है, तो वही हमारा आंसर होगा। तो मेथड आपको समझ आया। पहले हम लोग जितना हमें रिमाइंडर बचाना है वो रिस्पेक्टिव इनमें से माइनस करेंगे और जो नंबर हमारे पास बचेंगे न्यू नंबर्स तो उनका हम एच सी एफ जो है वो निकालेंगे। तो कैसे करना है चलिए देखते हैं। फर्स्ट सम, फर्स्ट है हमारे पास फाइंड द ग्रेटेस्ट नंबर, जो मैंने अभी आपको स्टेटमेंट में समझाया, तो यहाँ मैंने आपके लिए सॉल्व कर रखा है। तो ये है हमारे गिवन नंबर जो हमें गिवन है। तो हमने क्या किया, जो हमारा रिमाइंडर था वो हमने रिस्पेक्टिव इनमें से माइनस किया। जैसे थर्टी फोर में से सेवन को, सिक्सटी में से सिक्स को और एटी फाइव में से फोर को। तो माइनस करने के बाद हमारे पास जो नंबर बचे हैं वो है twenty seven, fifty four and eighty one. अब हमें क्या करना है, एच सी एफ निकालने के लिए हमें प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड का भी यूज़ कर सकते हैं हम। तो इसमें हमें जो है प्राइम फैक्टर निकालने हैं तीनों के अलग-अलग से, जो हमने यहाँ पे निकाल के आपको दिखा रखे हैं। इसके बाद जो हमारे फैक्टर बनेंगे उसका यूज़ करके हमें H C F find out कर देना है इसका। जैसे ट्वेंटी सेवन के हमने बनाए थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री थ्री जा नाइन, फिर थ्री वन जा थ्री। ऐसे ही टू ट्वेंटी सेवन आ गया, थ्री पे किया तो नाइन, थ्री पे किया तो थ्री और थ्री पे किया तो सॉरी वन आएगा, यहाँ पे गलती से थ्री लिखा हुआ है तो वन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे उसके बाद आपको ध्यान देना है, हमने यहाँ पे लिखा हुआ है एटी वन के फैक्टर्स, तो ये हमारे बन गए थ्री पे ट्वेंटी सेवन, थ्री पे नाइन, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री वन जा थ्री। उसके बाद आपको क्या करना है, तीनों के फैक्टर्स जो है इस तरह से आपने इस ऑर्डर में लिख देने हैं। लिखने के बाद हमें चेक करना है कि कौन कौन से फैक्टर तीनों के अंदर आ रहे हैं। जैसे थ्री है तो इसमें भी है, इसमें भी है, इसलिए हमने थ्री लिखा। फिर नेक्स्ट थ्री जो है वो भी तीनों में है तो ये लिखा हमने, और नेक्स्ट थ्री जो है वो भी तीनों में है तो ये भी लिख दिया हमने। तो यहाँ से हमें पता चला कि जो एच सी एफ होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो होगा वो होगा थ्री थ्री जा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। तो फर्स्ट वाले का आंसर आपका बनेगा ट्वेंटी सेवन। तो हमारा ऐसा नंबर जो इन तीनों नंबर्स को डिवाइड करने पर इतना रिमाइंडर बचाए वो है ट्वेंटी सेवन। नेक्स्ट सम जो है बिल्कुल सेम है, हमारे जो फर्स्ट थ्री सम है वो बिल्कुल सेम है। सेकंड भी इसी प्रकार से है, थर्ड भी इसी प्रकार से है। तो मैं आपको करके दिखा देता हूँ। सेकंड, थर्ड वाला आपने खुद ट्राई करना है। सेकंड वाले में अगर आप देखें तो सेम वही स्टेटमेंट, मेथड हमें समझना है, मेन जो है वो मेथड आपने ध्यान देना है। फिर से find the greatest number that will divide 129, 161, 224 leaving the remainder. अब की बार जो रिमाइंडर है हमारे वो है फाइव, सिक्स एंड सेवन। तो हमें क्या करना है, हमें सेम उसी मेथड का यूज़ करना है। 129 में से 5 को माइनस करो, 161 में से 6 को माइनस करो, 224 में से 7 को। अब कर क्यों रहे हैं हम, क्योंकि हमें रिमाइंडर बचाना है। अगर यहाँ पे स्टेटमेंट में सिर्फ ये होता find the greatest number which will divide 129, 161, 224, तो हम सीधा इनका एच सी एफ निकाल देते। अब हमें रिमाइंडर बचाना है, तो जितना हमें रिमाइंडर <coughs> रिमाइंडर बचाना हो उतना ही हमें इसमें से माइनस कर देना है। तो अब हमने जब माइनस किया इनको तो हमारे पास जो रिस्पेक्टिव नंबर बचे हैं वो हैं 124, 155, 217। तो हम इनका जो है वो फैक्टर्स, इनके फैक्टर्स फाइंड आउट करेंगे। तो हमने यहाँ पे फैक्टर्स बनाए हैं, तो आप देखें टू की टेबल पे किया हमने तो ये बन गया 62, फिर से टू की टेबल पे 31, और 31 जो है वो किसी की टेबल में नहीं आता है, तो 31 वन जा 31। इसी प्रकार आपने इसको सॉल्व करना है, तो मैंने 5 पे किया इसको पहले, तो 5 पे किया तो 31, अब 31 किसी और की टेबल में आता नहीं है तो 31 वन जा 31। फिर 7 की टेबल में सेम इसी प्रकार फैक्टर बनाए हैं। तो अब हमें इन सभी फैक्टर्स को जो है वो एक साथ लिख देना है। तो हमने जब लिखा तो हमारे पास ये बन गए two into two into thirty one four one twenty four, फिर हमारे पास बने फाइव इंटू थर्टी वन, फिर हमारे पास सेवन इंटू थर्टी वन। अब आप देखें कि कॉमन जो है वो सिर्फ एक ही फैक्टर है, वो है थर्टी वन, तो एच सी एफ जो है वो हो जाएगा थर्टी वन। अब हमें पता चल चुका है कि थर्टी वन ऐसा नंबर है जो इन तीनों नंबर को डिवाइड करेगा और जो हमें रिमाइंडर चाहिए वो हमारे रिमाइंडर भी हमें मिल जाएंगे। तो आंसर इसका बनेगा थर्टी वन। नेक्स्ट जो है थर्ड सम, वो आपने खुद ट्राई करना है। थर्ड जो है बिल्कुल सेम स्टेटमेंट है, तो इसमें हमें क्या करना है, जो वन वन एटी नाइन है उसमें से आप लोग नाइन को माइनस करेंगे, टू ट्वेंटी थ्री है उसमें से थ्री को, और थ्री फोर सेवन में से सेवन को। तो जो नंबर हमारे पास बचेंगे उनका आपने H C F find out कर देना है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है फोर्थ। फोर्थ में जो है बिल्कुल सेम है, कुछ मेथड जो है वो सेम रहेगा, बट डिफरेंस जो है वो यहाँ पर है, वो मैं आपको समझा देता हूँ। Find the greatest number which will divide two six four one sixty eight exactly leaving the leaving a remainder of eight in each case. मतलब क्या है, इस बार हमें रिमाइंडर जो है वो सेम दिया गया है। पिछले जो तीन सम थे उनमें तीनों का रिमाइंडर जो है वो अलग-अलग था, तो हमने अलग-अलग माइनस किया। इसमें हमारे पास दोनों का रिमाइंडर जो है वो एट ही बचाना है हमें, तो दोनों में से हम एट को ही माइनस करेंगे। तो देखते हैं कैसे करना है। फर्स्ट आपने यहाँ पे ध्यान दिया है कि जो हमारे गिवन नंबर हैं वो हमें लिख लेने हैं। गिवन नंबर है two six four one sixty eight और रिमाइंडर जो है वो हमारा है एट। अब हमें क्या करना है, दोनों में से एट को माइनस कर देना है और माइनस करने पे इसका आंसर बन रहा है टू फिफ्टी सिक्स और इसका आंसर बन रहा है वन सिक्सटी। अब हमें जो है जो ग्रेटेस्ट नंबर अगर निकालना है तो उसके लिए हम निकालेंगे H C F. H C F के लिए हमें करनी है प्राइम फैक्टराइजेशन। प्राइम फैक्टराइजेशन में आपने देखा यहाँ पे मैंने आपको करके दिखा रखी है ये, तो कैसे की है, टू की टेबल में किया तो वन ट्वेंटी एट, फिर वन ट्वेंटी एट को टू की टेबल में किया तो सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर को टू की टेबल में थर्टी टू, ऐसे ही थर्टी टू को टू की टेबल में सिक्सटीन, ऐसे ही एट फोर टू और वन। तो ये सिंपल डिवीज़न हमने यूज़ किया है। फिर वन सिक्सटी को अगर आप करेंगे तो सेम इसी मेथड से आपको करना है, तो इसके फैक्टर हमारे पास ये बन गए हैं। अब हमें क्या करना है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालने के लिए इनको हमने सीरीज़ में लिख देना है इस प्रकार, और जो कॉमन है, अब जैसे एक ये कॉमन है, ये भी कॉमन है, ये भी कॉमन है और ये भी और ये, इसके अलावा और कुछ भी कॉमन नहीं है, तो इन पांच को हमने यहाँ पे लिख देना है। और लिखने के बाद अगर हम इनकी मल्टीप्लाई करते हैं, टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, तो ये हमारा जो है फाइनल आंसर हमें मिल चुका है थर्टी टू। नेक्स्ट स्टेटमेंट जो है वो भी बिल्कुल सेम है जो हमारा फिफ्थ सम है। इसमें आप देखें find the greatest number that will divide two sixty four and three six thirty six, leave a remainder of, remainder क्या है twelve in each case. Same वही मेथड हमने यूज़ करना है। कैसे आप करोगे, टू सिक्सटी फोर में से भी ट्वेल्व को माइनस करोगे, थ्री थर्टी सिक्स में से भी ट्वेल्व को माइनस करोगे, तो जितने हमारे पास नंबर बचेंगे दोनों में से ट्वेल्व को माइनस करने के बाद उन दोनों का आपने एच सी एफ जो है वो निकाल देना है। तो जितना एच सी एफ आएगा वो हमारा आंसर। अब हम देखते हैं सिक्स सम। सिक्स्थ में हमें बोला गया है Swami packed 288 orange and 624 apple in a, uh, in boxes. मतलब कुछ बॉक्सेस हैं उसमें इतने तो 288 ऑरेंज पैक करने हैं और 624 एप्पल पैक करने हैं। He packed orange and apple in separate boxes, और वो जो है ऑरेंज और एप्पल को सेपरेट मतलब अलग-अलग बॉक्सेस में पैक करना चाहता है। If he put equal number of fruit in each box, मतलब हर एक में बराबर नंबर जो है वो डालता है, मतलब जितने ऑरेंज एक बॉक्स में डालें उतने ही एप्पल डालेगा। तो find maximum number of fruit he put in each box. तो आपको मैं कुछ वर्ड्स बताता हूँ जो आपको या ध्यान रखने हैं, याद भी रख सकते हैं आप, जैसे ग्रेटेस्ट, मैक्सिमम, लार्जेस्ट, लॉन्गेस्ट। तो जो भी मैंने वर्ड बोले हैं उसको ध्यान से सुनना है आपने। मैक्सिमम, ग्रेटेस्ट, लार्जेस्ट, लॉन्गेस्ट, ये वर्ड अगर आपको स्टेटमेंट में दिख रहे हैं तो आपको एच सी एफ ही फाइंड आउट करना होता है। क्या फाइंड आउट करना होता है? एच सी एफ। अगर आपको जो दूसरे मैं वर्ड बताने जा रहा हूँ जो कि है मिनिमम, लोएस्ट, लीस्ट, सिमल्टेनियसली, ये वर्ड अगर आपको देखने को मिले तो आपने एल सी एम निकालना है, एल सी एम। तो अभी हमारे पास मैक्सिमम है तो हम H C F find out करेंगे और जितना हमारा एच सी एफ आएगा वही जो है इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा। कैसे? हमने लिखा ऑरेंज हमारे पास है 288, एप्पल है 624, तो इनका हमने एच सी एफ निकालना है। तो हमने बनाए प्राइम फैक्टर्स। तो फैक्टर बनाने के बाद 288 के बनाए हमने 2 पे 144, फिर से 2 पे कैंसिल किया, 2 सेवन जा 14, 2 टू जा 4। ऐसे ही आपने आगे करते जाना है। 2 पे थ-, अ, 72 को किया तो 36, 36 को 2 पे किया तो 18, 18 को 2 पे किया तो 9, 9 को 3 पे किया तो 3 और 3 को 3 पे किया तो 1। इसी प्रकार 624 के 2 पे कैंसिल करेंगे तो 312, फिर से 2 पे करेंगे तो 156, फिर से 2 पे करेंगे तो 78, फिर से 2 पे करेंगे 39 और 3 पे करेंगे तो 13। तो ये हमारे बन गए फैक्टर्स। अब इसको आपने अरेंज कर देना है इस ऑर्डर में। तो अरेंज करने के बाद हमारे पास बन गया है 288 के फैक्टर्स ये वाले और 624 के ये वाले। अब जो कॉमन है, कॉमन हमें देखना है कि कॉमन कौन-कौन से फैक्टर हैं। तो जो हमारे पास कॉमन है वो हमने नोट कर लेने हैं, ये वाले हैं। तो इनको हमने नीचे लिखा 2 2 2 2 एंड 3। तो इनको अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आंसर बनता है 48। तो हम लास्ट में आंसर कैसे लिखेंगे, maximum number of fruit he put in each box कितने हो गए वो 48। तो ये थे आपके फर्स्ट 6 सम एक्सरसाइज थ्री डी के। ये है वीडियो पार्ट 1। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हम पार्ट 2 में उनको कंप्लीट करेंगे। Thank you.